बाई जिन्दगी में आपने सबसे बड़ा पाप क्या किया है इंजिनेरिंग में एडिमिशन लिया था मैंने क्या? और उससे भी बड़ा पाप मैंने मेकनिकल इंजिनेरिंग में एडिमिशन लिया था बाई इंजिनेरिंग से क्या प्रॉब्लेम है आपको? आज मैं तुझे बताओंगा अपनी दुख बरी दास्ता तुझे पताए, 12 तक में इतना तो जान गया था कि कंप्यूटर और आईटी में गया तो नौकरी नहीं मिलेगी मेकैनिकल और सीविल में गया तो छोकरी नहीं मिलेगी बेंचो जाए तो जाए कहा फिर हमारे चाचा मामा या मौसी का आइंच्टाइन बेटा पता नहीं कहा से प्रकट हो जाता है खुद के चारपाद सब्जेक्ट बैक होते हैं और हमें साला देगा कि बाई मेकेनिकल में जा बहुत स्कोप है स्कोप ये स्कोप शब्ट सुनकर बात ही खतम हो जाती है हमारे घर वालों को स्कोप सुनकर तो ऐसा लगता है जैसा आपना बेटा अंबानी बनेगा चोकरी गई भाड में तुझे तो मेकेनिकल इंजिनेरिंग ही लेना है भुषडी का खुद तो डूपता है हमें भी साथ में ले जाता है माकसम उस मुच्छड गांडू को मैं जिन्दगी में कभी माफ नहीं करूँगा तुझे पाता है हम मेकेनिकल और सिविल वालों को लड़की के नाम पर एक बूड़ी प्रोफेसर मिलती है सिर्फ हमारे जिन्दगी में सिर्फ लॉंडे लिके होते हैं लॉंडे रात को सपने भी हमें लॉंडे वाले पढ़ने लगे अब जो लोग आईटी और कंप्यूटर में जाते उनमें से 90 पसेंट लोगों को घंटा पता नहीं होता कि बिल गेट्स और माइक्रोसफ्ट क्या है कल मैंने एक कंप्यूटर के लॉंडे से पुछा भाई ये रेश्मा कोन है रेश्मा हाँ वो दूसरी वाले बेंच पर बैठती है ना काले बाल काली आखे काली हाँ बस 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 और दीपा दीपा हाँ वो गन्या की आइटम है ना काली आखे काले बाल काली अच्छा अच्छ दुनिया में सबसे बहतरीन एक्जाम कोई देता है तो वो हमारे इंजिनियर एक्जाम का टाइम टेबल तीन महेने पहले ही आ जाता है फिर भी हमारा इंजिनियर रात के बारा बजे फोन करके पुछेगा भाई पेपर कौन साइकल बारवी तक हमारे पैरेंट्स पूछते थे कितने परसेंटेज आए 80 या 90 और अब पूछते है कितने बैक लगे 2 या 4 बेंचोत मैंने कॉलेज की इतनी फी नहीं बरी होगी जितनी एक्जाम फॉर्म की बरी है एडमिशन के टाइम हर कॉलेज हमें बताएगा कि हमारे पास बड़ी-बड़ी मल्टिनेशनल कमपनीज आती है गूगल, फारारी, मर्सडीज फिर लास्ट येर को हमको पता चलता है कि उन्होंने हमारा गंदा वाला चूटिया काटा है मर्सडीज दिखा कर रिक्षा फिटिंग का जॉब मिलता है वो भी पूरे 300 बच्चों में से सिर्फ 3 बच्चों को बाकी बच्चे 297 बच्चों का फ्यूचर पोपट लाल के लंड जैसा लटकता रहता है इंजिनेरिंग के हर क्लास में तुझे एक चीज जरूर देखने को मिलेगी जिसमें क्लास के सारे बच्चे क्लास बंग करके चुट्टी लेकर घर जाते सिवाए एक मच्चर की गांड के ये भोज़डी का वो मच्चर होता है जो इंसानों का नहीं मच्चरों का खुन पिएगा एसा मच्चर अपने आपको टॉपर बताता है इनको और्गेजम केसे होता है पूछो तो इट इस डिफाइंड एक से स्टार्ट करेंगे सुहाग रात के दिन भी पूरी प्रोसीजर रट्था मारके जाएंगे ये लोग पेंचोद ये न्यूटन और आइंस्टाइन कहां मिलेंगे बातामेरिको दुनिया के करोडो बच्चों की खोलकर मारी इन महाचुतियों ने ये दो लोग इंजिनियर्स के शाकाल और मोगैंबो है इनसे बड़ा कोई दुश्मन नहीं इंजिनियर्स का पहला ये न्यूटन अबे भोसर पपू पेर से सेब सर पर गिरा तो खा लेता या गान में डाल देता वो उपर से नीचे क्यों गिरा ये जानना जरूरी था क्या गान में उंगली करने के आतत जाती नहीं की सेब नहीं नारियल गिरना चाहिए ता नारियल बेंचोत वही मर जाता जान चुटती फिर आया ये यहाँ बच्चों को ठीक से ABCD बोलनी नहीं आती ये बंदर उसके इक्वेशन बनाता है E is equal to MC square बराबर इंजिनियर is equal to Mark E2 वो भी दो बार पता नहीं इस assignment का invention किस गदे की गान ने किया सालों से यही होता आ रहा है assignment पर assignment assignment पर assignment assignment पर assignment पर assignment मिलती रही है लेकिन ये समझ में ने आ रहा बंचों दिया assignment लिख क्यों रहे है हम student submission के लिए अपनी निंद बेच कर college आते और ले जाते तो सिर्फ assignment लड़कियों ने अपने बाल आपना make-up यहाँ तक कि अपना boyfriend भी बेच दाला और उन्हें भी मिला तो सिर्फ assignment महीनों सालों प्रोफेसर के केबिन के चकर काटकर student खुद बन जाते एक assignment और उन्हें भी मिलती है तो सिर्फ एक assignment control भाई control सनी दियोल आ रहा है भाई बाबा हाँ वच मेरी इंजिनेरिंग पूरी हुई है आगे क्या करूँ ये इसके लिए भी एक चटाई डाल रहे अपनी बिराद रिकाए अपनी बिराद पूरी हुई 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 है